नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे सांसदों को मिलने वाले फंड और उनकी सैलरी के बारे में। भारत में सैलरी को लेकर जब बात की जाती है तो लोग कहते हैं कि नौकरी पेशा लोगों की सैलरी सबसे ज़्यादा है। इसी में कुछ लोग यह भी कहते हैं कि नहीं नहीं, मंत्री की सैलरी सबसे ज़्यादा है। ऐसे में आइए एक नज़र डाल लेते हैं अपने जनप्रतिनिधि यानी कि सांसदों की सैलरी के बारे में। किसी भी सांसद को एक महीने में एक लाख चालीस हजार रुपये फिक्स मिलता है, जिसके ऊपर उससे ज़्यादा भत्ता भी मिलता है। वहीं अगर हम बात करें फिक्स वेतन की तो इसमें फिक्स वेतन के रूप में मात्र पचास हज़ार रुपये उन्हें मिलता है। उसके बाद संसदीय क्षेत्र में भ्रमण अलाउंस के रूप में पैंतालीस हज़ार रुपये, इसके बाद पैंतालीस हज़ार रुपये ऑफिस अलाउंस के रूप में उन्हें मिलता है। अगर हम बात करें सैलरी के ऊपर मिलने वाले भत्तों की तो इसकी लिस्ट बहुत लंबी है। इसमें डायरेक्ट एरियल के रूप में तीन लाख तीस हज़ार रुपये, हवाई सफ़र भत्ता के रूप में सालाना चार लाख आठ हज़ार रुपये, रेल सफ़र भत्ता यानी कि सालाना उसमें पाँच लाख रुपये, इसके साथ ही पानी भत्ता सालाना जो है चार हज़ार रुपये, बिजली भत्ता सालाना चार लाख रुपये शामिल है। एक सांसद की सैलरी के अलावा करीब एक लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपये प्रति माह यानी कि अठारह लाख बाईस हज़ार रुपये सालाना भत्ता मिलता है। अब हम बात कर लेते हैं एमपी के फंड के बारे में। इसको हम शॉर्ट में कहेंगे एमपी लैंड फंड। तो एमपी लैंड फंड जो है एक तरह से यह फंड है जिसके तहत सांसदों को साल भर में पाँच करोड़ रुपए मिलता है, जो ढाई ढाई करोड़ की दो किस्तों में जारी की जाती है। केंद्र सरकार का यह पैसा लोकसभा में पाँच सौ तैंतालीस और राज्यसभा में दो सौ पचास सांसदों से जुड़े जिला के जिलाधिकारियों को भेजा जाता है, जिसे जिलाधिकारी एक बैंक खाते में रखते हैं। फिर सांसदों के निर्देश का पालन करते हुए इसका प्रयोग किया जाता है। इस फंड और इससे होने वाले कार्य की निगरानी के लिए जिले में एक नोडल अधिकारी भी होते हैं। इस योजना के तहत सांसद के प्रत्येक सदस्यों को उनके निर्वाचन क्षेत्र के लिए प्रतिवर्ष पाँच करोड़ रुपए की राशि मिलती है। इस फंड में मदद से लोकसभा के सदस्य अपने निर्वाचन क्षेत्रों के भीतर काम करने की सिफारिश कर सकते हैं। राज्यसभा के चुने हुए सांसदों को भी राज्य के भीतर काम करने की सिफारिश करने की अनुमति दी जाती है, जहां से वह चुने गए हैं। इसके अलावा दोनों लोकसभा और राज्यसभा से मनोनीत सदस्य देश के कहीं भी काम करने की सिफारिश कर सकते हैं। संसद संसदीय स्थानीय क्षेत्र विकास योजना, जिन्हें आमतौर पर एमपी लैंड फंड के रूप में जाना जाता है, पहली बार सन उन्नीस सौ तिरानवे में नरसिम्हा राव की सरकार के दौरान योजना को लॉन्च किया गया था। इसके मुख्य उद्देश्य था विकासात्मक कार्यों के लिए धन उपलब्ध कराना, जिसकी सिफारिश सांसदों के द्वारा की जाती थी। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे और उसके बाद फिर उन्नीस सौ संतानवे अंठानवे के बीच संसद सालाना एक करोड़ रुपए विकास कार्यों की सिफारिश करता था।
कुछ साल के बाद वार्षिक फंड को बढ़ाकर दो करोड़ रुपए प्रतिवर्ष कर दिया गया। उसके बाद 2011-12 में यूपीए की जब सरकार आई तो इस फंड को बढ़ाकर पाँच करोड़ रुपए कर दिया गया। जून 2016 में सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय द्वारा प्रकाशित संसद सदस्य स्थानीय क्षेत्र विकास योजना के दिशा निर्देश के अनुसार इस योजना का मुख्य उद्देश्य संसद के विभिन्न सदस्यों को उनके निर्वाचन क्षेत्र में विकासात्मक कार्यों की सिफारिश करने में सक्षम करना था, जिसमें पीने का पानी, शिक्षा, सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता के साथ साथ बेहतर सड़कों के निर्माण और अन्य मूलभूत सुविधाओं का भी शामिल किया गया था। इस योजना को लेकर जारी दिशा निर्देश में सांसदों को सुझाव दिया गया था कि वह अपने MP लैड से कम से कम 15 प्रतिशत की जो राशि है वह एससी क्षेत्रों के लिए और 7.5 प्रतिशत की राशि एसटी क्षेत्रों के विकास कार्यों में खर्च होगी। अब हम इसको आगे थोड़ा जानेंगे कि MP LAD के तहत किन किन परियोजनाओं पे काम किया जा सकता है या फिर किया जा रहा है। तो इसमें जो सबसे पहले जो दिशा निर्देश इसको लेकर जो मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए हैं उसमें विकास कार्यों में सुझाव दिए गए हैं। इसमें रेलवे हॉल्ट स्टेशनों के निर्माण, मान्यता प्राप्त शैक्षणिक निकाय, सहकारी समिति एवं वित्तीय सहायता के साथ साथ संगठन प्रदान करने और वर्षा जल संचय प्रणाली के साथ साथ सीसीटीवी कैमरे लगाने की बात कही गई है इस योजना के तहत। इसकी जो वर्तमान स्थिति है इस MP LAD की, यानी कि कोविड के समय में इसको लेकर एक अलग दिशा निर्देश जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि देश भर में कोविड नाइन्टीन महामारी फैलने के कारण केंद्र सरकार ने MP LAD fund scheme में दो साल के लिए अस्थायी रूप से निलंबित करने का फैसला किया है। अर्थात 2020, 2021 और 2021-2022 के बीच की अवधि में इस फंड सदस्यों को नहीं दिया जाएगा। इन दो वर्षों के लिए MP LAD fund की कुल राशि लगभग सात हजार नौ सौ करोड़ रुपए है, जिसका उपयोग सरकार कोरोना वायरस के महामारी से निपटने के लिए करेगी। सूत्रों की माने तो योजना से प्राप्त धनराशि का उपयोग स्क्रीनिंग, चिकित्सा प्रशिक्षण के साथ साथ अन्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए किया जाएगा। कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए आवश्यकता है। इसके अतिरिक्त पूरे देश के अस्पतालों और चिकित्सा संस्थानों में इंफ्रारेड थर्मामीटर, व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण यानी कि पीपी किट, थर्मल स्क्रीनिंग के साथ साथ आईसीयू वेंटिलेटर की सुविधा आदि उपलब्ध कराने के लिए इन रुपयों को खर्च किया जाएगा। तो बिहार और देश से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।